नमस्कार दोस्तों मैं अंकित पर्मा एक बार फिर से स्वागित करता हूँ आपके अपने चैनल अंकित पर्मा और एपिन आट्पिकेशन में तो दोस्तों जैसे कि आप थमनेल पे देखी चुके हैं कि आज की इस वीडियो में आपको आज 14 दिसंबर 2023 की हिमाचल प्रदेश क की आज की सभी ताजा खबरों की जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूँ चलिए वीडियो को शुरू करते हैं शुरू करते हैं आज की सभी ताजा खबर तो देख सकते हैं आज की पहली ताजा खबर ब्रेकिंग नियूज हिमाचल नियूज हिमाचल सरकार को 600 करोड के की उमीद मोख्यमंत्री सुखु दोबई रवाना हिमाचल प्रदेश में निवीश का निउता देने के लिए मोख्यमंत्री सुख बंदर सिंग सुखु बोदबार को दोबई के ली रवाना होगे सुखु सरकार को वहां से लगबग 6000 करोड़ रुपय के निवीश की उमीद है सीम सुखु 13 से 16 दिसंबर तक यूपी में होने जा रही इन्वेस्टर मीट में भाग ले रहे हैं कुछ अधिकारी भी मुख्य मंत्री के साथ दोबाई गई हैं सीम ने दो महिने पहले भी यूए के हिमाचली कारोबारियों के साथ बज्वाल बैठक की थे उसमें उ जारबस्तर उद्योग बंद हो गए हैं इसे 13,000 कामगार बिरोजगार हो गया है है एचपी एसमबली वेंटर सेशन शेक्षा विभाग के सभी अधिकारियों और करमचारियों की छुटियां रद हिमाचल प्रदेश बिदानसाबा की शीत सत्र की चलते शिक्षा विभाग म के पांच जीलों की 16 ग्रामिन सडकों को नावाल नदी मंजूरी 90 क्रोड जारी लोक निर्माण विभाग के इंजिनियर इनचीफ आजय गुपता ने कहा कि अब विभाग की ओर से इन सडकों के लिए टेंडर आमंत्रित किये जाएंगे सडकों के निर्माण को लेकर समय कतीबत देता और राजिस सरकार के प्रमुख निर्णयां और नीतियों के बारे में भी बेस्तार से बताया हिमाचल चंदरकुमार बोले गोबर खरीद योजना के तहत खंड स्थापित होंगे क्लस्टर क्रिशी मंत्री चंदरकुमार ने कहा कि सरकार ने दूद खरीद मुल स्थापित किये जाएंगे उन्होंने यह जानकारी क्रिशी और पशुपारण विभा की समीक्षा बैठक किया देख्षता करते हुए दी नैशनल कबड़ी प्रतियोगिता रेलवे को हराकर हिमाचल की बेटियां बनी चैंपियन सत्रमी नैशनल महिला कबड़ी प्रतियोग हिमाचल ने रेलवे को हराकर खिताब अपनी नाम कर लिया हिमाचल ने रेलवे को 37 साई के अंकों से शिकस्त की हुए धर शीतलेहर की च्पेत में हिमाचल 10 ठानों पर निउन्थम तापमान माइनस में जाने मौसम पूर्वनमाल हिमाचल के उन्चावी वारे क्षेजथरों में बीते दिन हुई बरपारी से पूरा राज्य शीतलाहर की चिपेट में आ गया है राज्य के दस्थानों का नियुंतम तापमान माइनिस में दर्ज किया गया है पहली बार सुन्दनागर बुंतरवा मंडी में नियुंतम तापमान माइनिस में पहुंच गया है मौसम ग्या हिमाचल को विशेश राहत पैकेश देने का मुद्धिश प्रतीबा सिंग ने का मुद्धा चातु अब्यून के सांसित प्रतीबा सिंग्ने लोकसवा में प्रशनकाल के दवार हेमाचर पर से हेमाचर परदेश में बर साथ से नुक्सान के लिए विशेश राहत प्राकिस देने का मामला उठाया मन्डी ने उस प्री-प्राइमरी कख्षाओं के लिए पहली शिक्षक माषा का आगाज वर्चुझ जडी वर्चुल जूड़ी हजारों मायें प्रदेश सर मंडी नियुज संदोल की शिवांगी बनी आखिल भारती विद्यार्थी परिशत की राष्ट्रिय मंत्री शिवांगी खरवाल संदोल की लचरा गाउं से संबंद रखती हैं शिवांगी की पढ़ाई दिली से ही हुई है पेचडी तक की पढ़ाई उन्होंने दिली बिश्व विदुदेशा के 55 सी कुडूकर भृत्य प्रीख्षा की उत्र कुज्जी जारी आपत्य दर्ज कराने को दिये 5 दिन लोगसे वाङ आयोग में ह्लति सी कन्रेटर भृत्य प्रीक्षा के उत्र कुज्जी जारी कर दिये 10 देसमबर को प्रदेश के 148 । प्रीक्षष केंदरों में 35,200 अभिहार्थियों ने या परीक्षा दी थी शेमला नहीं उस राज्य प्रदोशन न्यंतन बोर्ड में आठ सदस्यों की तीन साल के लिए किया मनोनीत राज्य प्रदोशन न्यंतन बोर्ड में ग्याद सरकार्यों और अन्य सदस्य मनोनीत किये गए एस मंत्री मंडल विस्तार में मंत्री मने राजेश तर्माणी और यादवेंदर गोंमा अगले दिन ही शमला से दिली चले गए हैं याद्वेंद्र गौंमा सुबाग ही फ्लाइट से दिली चले गए थे और उनका शाम को हिमाचल कांग्रस प्रबारी राजीव शुकला के साथ कांग्रस के राष्ट्र दक्ष मलिका अरुजिन खड़के से मिलने का कारेकरम था दूसरी तर्फ राजेश तरवानी बाई रोड दिली गए हैं और दिन को सोलन में थे वाभी पार्टी हाइकमान के मैं नेताओं से मिलेंगे और उनकी ताजपोशी के लिए धन्यवाद करेंगे चात्रा के कमरे में ही थे दोनों आरूपी धर्मशाला हत्या मामले में मरितका के पिता ने भी कासूनी के लगाई आरूप ज खात्रा के कमरे में आया थे गिरफतार आरूपियों को नयाले में पेश किया जहां से उन्हें तीन दिन के पुलिस रिमान पर भीज़ दिया बेजा है आरूपियों ने मृतका की हत्या करने से पहले उसके साथ दुशकर्म तो नहीं किया था इसके लिए पुलिस फोरंसिक और पोश्ट माल्टम रिपोर्ट आने का इंतजार करी है पुलिस ने दिये बियान में मृतका के पिता ने भी दोना आरूपियों तेंजिन छुल्डूम 21 परशे और पदम दोर्जे 20 परशे पर 10 दिसंबर रात की उनकी बेटी की कमरे में होने और कासुनी होने के आरूप लगाये है एटपी नियूज 26 दिसंबर से 11 जनवरी तक स्कूल बंद शीद कालीन छुटियों को लेकर 17 दिन का अवकाश है स्कूल और कॉल्जों में शीद कालीन छुटियों को लेकर अवकाश गोशित हो गया जैसे ही सरदी का मौसम शूरू हुआ है उसी के हिसाब से मौत बेसुद पड़ा मिला था अभागा पोलिस ने मामला दर्जिकर चुरू की चानवीन ग्राम पंचाय थारीपूर में एक बीस वर्षी योवक की संदेग दावस्ता में मौत हो गई मृत्त की पैचान आजयकुमार पोत्र किशोरी लाल वासी गाउं छोहु की तोर पर क की गई है पुलिस ने बुद बार को मैडिकल कॉलिज में पोस्ट मार्ट में करवा कर शाप परीजनों को सौंप दिया सिर्मावर सांगडा और राजगर क्षेतर में धूमदाम से मनाया बोड़ी दिवाली परव सिर्मावर जी लेके उपमंडल सांगडा और राजगर की रेक्रामों का आयोजन भी किया गया बोड़ी दिवाली पर चारना चेश्ठा कलाम मंच राजगर ने महेंदर हाप भी की अगवाई में पूरी रात दर्शकों का मनरंजन किया डम्टाल पुलिस ने चंबा के कहार से दबोचा नशे का मुख्या सप्लायर तस्पीर आप दे तैसील चुरा और मान सिंग पुत्र विशंदास निवासी दोल्यारा तैसील चुरा जीला चंबा को डाई किलो चर्श के साथ गिरफतार किया था शीद कालीन सत्र की त्यारियों को लेकर विदाहन सबाध्यक्ष ने तपववान में लिया प्रवंदों का जाज़ जा कुलू के डाढग में युवक की खाई में गिरकर मौत पुलिस चानबीन में जुटी कुलू जिला की लगाटी में बुवाई पंचायते डाढग के युवक की खाई में गिरने से मौत होगी पुलिस ने सूचना मिलते ही मोके पर पहुँचकर शब को कबजे में लेकर शान प्रदानचार नए स्टेशन पर जॉइनिंग नहीं कर पाएंगे और इसके साथ ही प्रणाने स्कूलों से रिलीव भी नहीं हो पाएंगे बताया जा रहा है कि एक या दो दिन में सरकार संशोदित पदोनती सुची जारी करेगी तो दोस्तों ये थी हिमाचल परदेश की आज की सभी ताजा खबरे धन्यवाद चैहिन चैभाद बताया जाएंगे